इसे खाकर आप समोसा, कचौरी, पकोड़े खाना तो भूल ही जाएँगे, क्योंकि इसे हमने ना ही मैदे से बनाया है, ना ही सूजी से, ना ही पोहा से, ना गेहूँ का आटा, कुछ नहीं। सिर्फ ब्रेड और आलू से इतना टेम्पटिंग नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है, जिसे देखते ही खाने का मन करेगा। इसे आप सुबह नाश्ते के तौर पर या अचानक से घर में कोई मेहमान आ जाए तब भी इसे आप झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं, जिसे आप टोमेटो केचप के साथ या हरी मिर्च के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ स्वाति और आप सभी का स्वागत है Swatis Family Kitchen में। तो चलिए नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे उबले हुए आलू लिए हैं मैंने सात से आठ। जितनी क्वांटिटी में आपको ये नाश्ता बनाना है उस हिसाब से आप सभी इंग्रेडिएंट कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल देते हैं। तेल गरम हो जाए तो हम डाल देते हैं इसमें हींग। नाश्ते में हींग का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आएगा, तो हींग इसमें ज़रूर से डाल दीजिएगा। साथ ही साथ राई डाल देंगे। राई को अच्छे से चटकने देना है। यहाँ पे सबसे पहले हम आलू की स्टफिंग बनाकर तैयार कर रहे हैं। तो उसके लिए हमने यहाँ पे प्याज को ऐसे बारीक कट करके लिया था, जिसे तेल के साथ भून लेते हैं और प्याज जल्दी से सॉफ्ट हो जाए इसके लिए इसके ऊपर नमक भी डाल देंगे ताकि प्याज भी जल्दी से पक जाए। और डाल रहे हैं दो चम्मच भरकर मिर्च, अदरक, लहसुन का पेस्ट। मिलाते हैं अच्छे से। आप चाहें तो इसे लाल मिर्च के साथ भी बना सकते हैं, लेकिन फिर नाश्ते का कलर चेंज हो जाएगा। हरी मिर्च के साथ बनाएंगे तो बहुत ही बढ़िया लगेगा खाने में भी और दिखने में भी। तो यहाँ पे मैंने करीब करीब दो बड़े चम्मच मिर्च का पेस्ट डाल दिया है। तीखा आप अपने पसंद से कम ज़्यादा कर सकते हैं। हल्दी पाउडर डाल देंगे। तेल की क्वांटिटी आप देख सकते हैं बहुत ही कम है, क्योंकि आलू की स्टफिंग जब भी हम बनाते हैं, कोई भी समोसा हो या और कोई नाश्ता हो, तो उसके लिए तेल तेल कम ही डालना होता है, नहीं तो नाश्ता ऑयली लगेगा। उबले हुए आलू डाल देते हैं। हाथ से ऐसे मैश कर कर ही डाल दीजिएगा, क्योंकि हम इन सबको मैश ही करना है। आलू को जब भी आप उबालेंगे तो कुकर में नीचे पानी डाल देना है। जिस पतीले में आपको आलू रखने हैं उसमें पानी नहीं डालना होता है, तो आलू अच्छे से उबल जाते हैं। नहीं तो क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा आलू अगर गल जाए तो भी स्टफिंग अच्छी नहीं लगती है। देख सकते हैं अच्छे से मिला दिया है हमने। अब इसके ऊपर आप मन चाहे मसाले डाल सकते हैं, जैसे चाट मसाला, सौंफ का पाउडर, भुने हुए जीरे का पाउडर, जो भी आपको पसंद हो वो मसाले इसके ऊपर डाल दीजिएगा।
या फिर साबुत सौंफ ही आप इसके ऊपर डाल सकते हैं। थोड़ा सा दरदरा सा कुटा हुआ धनिया डाल सकते हैं। बहुत ही बढ़िया स्टफिंग बनकर तैयार हो जाएगी। ये स्टफिंग आप अपने पसंद से बना सकते हैं। तो हमने इसको बना दिया है और इसके ऊपर थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे ताकि स्टफिंग बहुत ही बढ़िया दिखेगी। तो चलिए इसे अब हम ठंडा होने के लिए साइड में रख देते हैं। जब तक स्टफिंग ठंडी हो रही है तब तक हम ब्रेड को देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ब्रेड लिया है, आप चाहे तो ब्राउन ब्रेड ले सकते हैं या फिर वाइट ब्रेड, जो भी लेंगे उसकी एजेस ऐसे निकाल दीजिएगा, देख सकते हैं इस तरह से। और इस एजेस को हमें फेंकना नहीं होता है, इसे हम ब्रेड क्रम्स बनाकर तैयार करके किसी भी बॉटल में भरकर रख देंगे तो और कोई रेसिपी बनाने में हमें ये काम आ जाएँगे। तो चलिए इसे हम साइड में रखते हैं। तो यहाँ पे सभी ब्रेड के एजेस मैंने निकाल दिए हैं। तो एक पतीले में पानी लिया है जिससे हम ब्रेड को थोड़ा सा सोक करेंगे। देख सकते हैं आप वीडियो में देख रहे हैं इस तरह से। बस हल्का सा इसको गीला करना है और हाथ से निचोड़ कर इसमें से पानी हमें निकाल देना है। हल्के हाथ से प्रेस करिएगा, नहीं तो क्या होता है ब्रेड जल्दी से टूट जाती है। और जो आलू की स्टफिंग हमने ली थी उसको ऐसे बीच में रखेंगे और इसका एक बॉल जैसा इसको शेप देंगे। देख सकते हैं कितने आसानी से शेप बन रहा है। परफेक्ट। ना ही हमने इसमें कोई मैदे का यूज़ करना है, ना ही इसके ऊपर कोई कोटिंग देनी है हमें, ना ही कॉर्नस्टार्च, चावल का आटा, कुछ भी नहीं है। सिर्फ ब्रेड और आलू से ही आज का नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। जिसे भी खिलाएंगे वो तो आपकी तारीफ़ किए बगैर नहीं रहेगा। बहुत ही बढ़िया लगता है। देख सकते हैं जैसा मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ उस तरह से बनाइएगा। एक और बना के मैं आपको दिखाती हूँ। और हाँ, अगर आपके पास चीज़ हो या पनीर हो उसे भी आप इसके बीच में रख सकते हैं। आलू की जो हमने स्टफिंग इसमें रखी है उसमें थोड़ा सा चीज़ डाल दीजिएगा और बाद में इसके ऊपर ब्रेड से इसको ऐसे लपेट दीजिएगा, बहुत ही बढ़िया लगेगा वो भी आपको। दो ऑप्शन है, ऐसा भी बना सकते हैं या फिर जैसा मैंने चीज़ से साथ बताया है वैसा भी बना सकते हैं, आपकी मर्ज़ी। आज हम प्लेन ही बनाएंगे। तो चलिए फटाफट से हम सभी बॉल्स यहाँ पर बनाकर तैयार कर लेते हैं इस तरह से। तो चलिए एक बैच तो हमारी बनकर तैयार है। तो यहाँ पे तेल को मैंने गरम होने के लिए रख दिया था। तेल हमें मीडियम गरम चाहिए, देख सकते हैं। इसे ठंडे तेल में ना डालिएगा, नहीं तो क्या होगा ये ऐसे बिखर जाएंगे। और ना ही ज़्यादा गरम तेल में इसको डालना है। परफेक्ट। तो चलिए इसे अच्छे से सुनहरा कलर आने तक हम फ्राई कर लेते हैं। कढ़ाई में जितने आएंगे उतने डाल दीजिएगा।
आप सभी से एक छोटा सा निवेदन है, अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिएगा। इसको तलते वक्त गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम पर रखना है। वाह बढ़िया, देख सकते कितना बढ़िया कलर आ रहा है। और भी इसको थोड़ा सा सुनहरा कलर आने तक हम इसको फ्राई करेंगे। परफेक्ट। कलर देख लीजिएगा आप, कितना बढ़िया आ गया है। और इसकी ख़ास बात ये है कि ये ज़्यादा ऑयल भी सोख नहीं करता है। देख सकते हैं ऑयल ज़रा सा भी ख़राब नहीं हुआ है क्योंकि ये बिल्कुल भी तेल में जाने के बाद बिखरा नहीं है। हमने इसके ऊपर कोई स्लरी नहीं लगाई थी, मैदे की या कॉर्नफ्लावर की, कुछ नहीं लगाया था। सीधा ब्रेड से लपेट लिया और इसको तेल में फ्राई कर लिया। देख सकते हैं आप, मैं आपको पास से भी दिखाती हूँ, ज़रा सा भी ऑयली नहीं बना है, हाथ पे ज़रा ही तेल नहीं लग रहा है। परफेक्ट। इतना क्रंची है, ऊपर से क्रंची, अंदर से सॉफ्ट, समोसे की तरह। इसे खाकर तो आप समोसा कचौरी पकोड़े खाना भूल ही जाएंगे, इतना लाजवाब लगता है। तो इसे एक बार आप ज़रूर बनाइएगा और बनाने के बाद आपके अनुभव मेरे साथ शेयर करना ना भूलिएगा। और हाँ, इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर करिएगा। चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में। नमस्कार।